दोस्तो आत्म निर्भरता की उनिवर्सिटी में आज आत्म निर्भरता कोच आपको दिखा रहा है ऐलो वेरा इस ऐलो वेरा से साबुन बनाया है हमारी बेटी ने है यहे होम् मेड अलोवेरा सोप जो गिलिस न 갈 बेस है हमारी वैटी हमारे सात्थ वैटी है हम इन से जानँ चाहिए कि आपने घर की चीजों से का कल्यानकारी सोप कैसे बनाया है इसमें लागत कितनी आई इसमें लागत दस रुपए आई इसमें लागत साबुन को पिगलाया और अलोवेरा का पेस्ट में डाल दिया फ्रीज में रख दिया और आदे किंटे में अलोवेरा बढ़ गया इसका मोल्ड साचा बहुत खुब्सूरत है यह कैसे किया आपने यह मेरे कि स्कूल का आर्टिफिन बॉक्स से उसका चोटा वाला डिबाय उसम प्रीज में रखा और मोल्ड लिया अपने टिफिन बॉक्स का चोटा डिबा और फिर उसे फिरिज में रखकर जमा लिया इसका फायदे कुछ बता पाएंगे दोचार इसके फायदे यह इसकिन को फेर करता और अलोवेरा के तो आपको पता ही काफी साले फायदे हुते है य तक सब्सक्राइब अच्छा क्या इसके बेचने से कुछ। फ्सक्रिफिक में और साबून पचाज तकह सबस्टे है अच्छा इतना एलोवेरा मार्कीट में कमपनियां डालती नहीं है इसके इंदर एलोवेरा के छोटे-छोटे टुकड़े भी है यह देखिए यह तो वाकि रियल आलोवेरा है ऐसा लुक तो किसी कंपनी का अता नहीं है तो यह तो 2 500 रूपईय का विसस्ता है क्योंकि इतना ज्यादा आलोवेरा के इसी सोप में होता नहीं शूक्ड़ेंट टियार करती है उसमें अधिकतर तो इyrफ और १ क्लार और फूशबू होती है कaking ज бес चीचु सिरर से ळिखा और टूहे राए होता है और यह सच मुझका नेचुर एलोएरा है शो मे दिख भी रहा है यह और गmos औलिकरिस रिए स्कीं में इस स्किंपा है है जिसे मोल्ड के लिए इस्तामाल किया और खुलने के लिए